गुड मॉनिंग चिल्डरन बच्चों, आज हम हिंदी सहीते में पाठ चोधा सबसे अच्छा पेड़ परणने जा रहे हैं पेड़ क्या होते हैं बच्चों, आपको पता है न पेड़? पेड़ का इस धर्ती पर कितना महत्व है, हमारे जीवन में कितना महत्व है ठीक है पेड़ हमारे लिए बहुत उपयोगी होते हैं हमारे जीवन का अभीन अंग है पेड़ अगर पेड़ नहीं होंगे तो जो यह संसार है वो सारा क्या हो जाएगा बच्चों सुना वीरान ठीक है क्योंकि हरियाली चारो तरफ हरियाली हमें किस से मिलती है पेड़ों से म प्राप्त होती है ठीक है बच्चों पेड तो सबसे अच्छा पेड तो जो हमारा पाठ है वो पेड पर आधारी था है इस पाठ में पेड के बारे में बताया गया है विरिक्ष जिसको हम विरिक्ष भी कहते हैं ठीक है तो चलिए बच्चों पढ़ना शुरू करते हैं हम अप पाट सबसे अच्छा पेड़। थंडी च्छा थी तीनो भाई उसके नीचे आराम करने लगे। ठीक है बच्छों तो इसमें क्या बता रहा है वो? की एक पेड़ था ठीक है? और जो वो हैं वो पेड़ की तलाश में, तीन भाई थे। ठीक है कितने भाई थे बच्चों तीन भाई थे तो एक दिन सुभ के समय सुभे के समय तीनों भाई घरोंगी तलाश तो तलाश को बच्चों क्या अर्थ औता तलाश का खोज ठीक है मैं आपको सासात ये कठिन शब्द भी है और शब्दर्थ भी है ठीक है तो आप ऐसे लिख सकते हैं इनको खोज में निकल पड़े ठीक है तो एक दिन सुबह के समय तीनों अपने नए घर की तलाश में खोज में निकल पड़े ठीक है तीनों भाईयों को एक नया घर चाहिए था तो वो तीनों अपने नए घर की तलाश में निकल पड़े गरम गरम धूप में वे गरम गरम मतलब बच्चों उस समय गर्मी का महीना था ठीक है तो गरम गरम धूप का मतलब है कि धूप बहुत तेज हो रहे थी ठीक है वे सडक पर चलते चले गए सडक मतलब जो रास्था होता है वहां का मार्ग होता है उस पर चलते चले गए थोड़ी देर में थोड़ी मतलब कुछ देर आगे चलत कर देर में आम का एक बड़ा पेड़ आया तो आम का एक बड़ा पेड़ आया उसके नीचे थंडी चाथी ठीक है, चा को बोलते हैं बच्चों चाया ठंडी चाया थी ठीक है तीनों भाई उसके नीचे आराम करने लगे तो बच्चों पेड के नीचे क्या थी ठंडी चाया थी तीनों उस पेड के नीचे आराम करने लगे ठीक है किस पेड के नीचे बच्चों आम के पेड के नीचे अब क्यों आराम करने लगे बच्चों वो आम के पेड़ के निचे क्योंकि धूप तेज थी ठीक है और वो चलते चलते क्या हो गे थे ठक गए थे ठीक है बच्चों तो आप देखिए इस पैराग्राफ में आपके कुछ कोशन बन जाते हैं आती लगू तो कितने भाई थे बच्चों तीन भाई थे तो तीनों किसकी त आलाश में निकले थे कौन सा महीना था किसका महीना था बच्चों गर्मी का महीना था ठीक है तो उने कौन सा पेड़ दिखाई दिया गया एक बड़ा आम का पेड़ मिला ठीक है और उसके नीचे ठंडी चाया थी तीनों भाई उसके नीचे आराम करने लगे आया बच्चो आपको समझ में ठीक है आगे देखिए पेड के पके आम तोड तोड कर वे मीठा मीठा रस चूसने लगे ठीक है तो पेड के पके आम तोड कर तो किसका पेड था बच्चों आम का पेड था तो उसमें जो आम है वो पके हुए थे तो वो उसको तोड कर उसका मीठा मीठा रस चूसने लगे मतलब खाने लगे तो बच्चों कौन सा महीना होगा ये जून का है ना ठीक है जून का महीने में होते है आम और समय बहुत गर्मी भी पड़ती है बड़े भाई ने कहा भाई मुझे तो यही जगा पसंद है तो जो उनका सबसे बड़ा भाई था उसने कहा आम के पेड से बढ़कर क्या हो सकता है अब उसने कहा कि इस आम के पेड से बढ़कर क्या हो सकता है ठीक है कि इससे बढ़कर हमारे लिए कुछ भी नहीं है क्यों नहीं था बच्चों से बढ़कर कुछ भी क्यों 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 उन्हें मीठा मीठा क्या मिल रहा था आम मिल र खाने के लिए ठीक है तो वो कह रहे थे कि इस आम से बढ़कर हमारे लिए कुछ नहीं है ठीक है तो इसलिए वो कह रहे थे और उन्हें आम बहुत पसंद आ रहे थे गर्मी के मौसम में ठीक है इसलिए उन्होंने कहा कि इस आम से बढ़कर हमारे लिए मतलब इस जगह से बढ कर क्या हो सकता है आम कच्चे होंगे तो हम अचार बनाएंगे और जब वेपक जाएंगे तो हम मीठे मीठे आम खाएंगे तो उन्होंने क्या कहा कि जब आम कच्चे होंगे ना तो हम उसका क्या बनाएंगे अचार बनाएंगे बनता है ना बच्चों उसका कच्चे आम का और जैसे ही वो आम पक जाएंगे तो हम मीठे मीठे आम खाएंगे, ठीक है, तो हम मीठे मीठे आम खाएंगे, कुछ आम हम बाद में खाने के लिए सुखा कर रख लेंगे, वो कह रहा है कि जो कुछ आम है, वो हम अपने बाद में खाने के लिए सुखा कर रख लेंगे, ठीक बहुत अच्छा लगा, तो उन्होंने देखो, अब आम के पेड़ के हमें क्या-क्या भाइदे बताये बच्चों, और वो कहा रहा है कि कुछ आम जो है वो हम अपने बाद में खाने के लिए सुखा कर रख देंगे, ठीक है, कि कुछ को हम सुखा देंगे ठीक है, और हम उनको बाद में खाएंगे, ठीक है बच्चों, समझाया आपको, आगे देखिए, पहले भाई ने आम के पेड के नीचे एक जोपडी बनाई, ठीक है, तो जो पहला भाई है, उसने आम के पेड के नीचे एक जोपडी बनाई, ठीक है, और वहीं ठहर गया, ठहर गया मतलब होता है बच्चों ठहर गया का मतलब क्या होता है रुक गया ठीक है रुकना ठीक है तो जो पहला भाई था तीन भाई थे ना बच्चों तो तीनों में से जो पहला भाई था उसने क्या करा आम के पेड के निचे अपनी जोपड़ी बना ली और वहीं पर रुक ठीक है लेकिन उसके भाई वा नहीं ठैरे वे आगे चल पड़े लेकिन क्या हुआ जो उसका भाई था वो वा नहीं रुके जो उसके और दो भाई थे ना वो वा नहीं रुके वे आगे चल पड़े और वो आगे चल पड़े ठीक है चले गई अब पहला भाई तो बच्चों जो बड़ा भाई ने बोला था ना कि जो आम का पेड़ है वो बहुत अच्छा है ठीक है मुझे तो यही जगा पसंद है कि मुझे यहां पर आम मिलेगा खाने के लिए ठीक है वो कह रहा है उसने कहा कि जब कच्छा आम होगा तो मैं उसका आचार बनाऊंगा जब आम पक जा ठीक है चलते चलते उन्हें केले के कुछ पेड़ मिले ठीक है अब वो जैसे जैसे आगे गए तो उन दोनों को कुछ केले के पेड़ मिले तबी आसमान से एक काला बादल गुजरा ठीक है मतलब तबी आसमान से एक जो काला बादल है वो गुजरा बच्चों काले बादल का मतलब क्या होता है क्या होता है कि बारिश होने वाली है ठीक है तो तबी आसमान से एक काला बादल गुजरा टप टप ठीक है तो टप टप का मतलब क्या हुआ बच्चों ये देखिए टप टप का मतलब क्या है जो पानी है वो बरसने लगा मतलब बारिश होने लगी ठीक है दोनों भाईयों ने केले का एक एक पत्ता काट लिया अब दोनों ने क्या करा जो केला है उसका एक एक पत्ता काट दिया उसके साई में उसके साई में मतलब उसके नीचे ठीक है उसके साई में उसके साई में उसके नीचे उन पर पानी नहीं गीरा तो वह फिर थोड़ी देर बाद बात क्या हुआ जो बादल है वह है चला गया बारिश रुख गई और जो बारिश है वह है रुख गई ठीक है दूसरे भाई ने कहा फिर दूसरे भाई ने कहा बड़ी भूक लगी है कि मुझे बहुत भूक लगी है ठीक है जो दूसरे भाई है उसने क्या कहा कि मुझे बहुत भूक लगी है मुझे भी तीसरे भाई ने कहा ठीक है तीसरे भाई ने कहा पहला भाई तो बच्चों वाँ पेड़ के निचे रुख गया था तो दूसरे ने कहा मुझे बहुत भूख लगी है तो जो तीसरा भाई था उसने भी कहा मुझे भी बहुत भूख लगी है दोनों ने केले का एक पत्ता चीरा चीरा मतलब होता बच्चों फाड़ना ठीक है ठीक है तो दोनों ने तोड़ा मतलब फाड़ा बीच में से एक पत्ता चीरा उन्होंने एक एक टुकडे पर खाना परोसा अब परोसा मतलब अपना खाना रखा और दोनों ने भर पेत खाना खाया ठीक है और जो दोनों है उन्होंने भर पेट खाना पेट भर कर बर पेट का मतलब होता है बच्चों पेट भर कर ठीक है ये आपके कठिन शब्द भी है और शब्द वर्द भी है ठीक है पेट भर कर तो और दोनोंने पेट भर कर खाना खाया इसके बाद एक एक केला भी खाया और दोनों ने उसके बाद क्या करा, एक एक केला भी खाया, ठीक है बच्चों, तो पहला भाई कहां पर रुग गया था बच्चों, आम के पेड के नीचे, ठीक है, उसने वही पर जोपड़ी बना ली थी, लेकिन जो दोनों भाई हैं, वो कहां चल पड़े, वो आगे चल ठीक है, तो उन्होंने क्या करा, बारिश से बचने के लिए उन्होंने क्या करा, केले का एक एक पत्ता काड़ दिया, ठीक है, और उसके साए से, उसके नीचे, क्या होगे, अपने सर के ओपर वो केले का पत्ता रखा, ठीक है, और थोड़ी देर में जो है, जो बारिश है, ठीक है तो देखो बच्चों केले के पत्ते ने उनके बारिश से भी बचाव करी ठीक है और दूसरा क्या हुआ उन्होंने अपना जो खाना था वो केले के पत्ते के ऊपर रखकर खाया ठीक है और उसके बाद उन्होंने क्या करा एक एक केला भी खाया ठीक है बच्चों तो द बनाऊंगा ठीक है अब जो दूसरा भाई है उसने कहा कि मैं तो घर यहीं पर बनाऊंगा केले के पेड़ से अच्छा क्या होगा वो कह रहा कि केले के पेड़ से अच्छा पेड़ कौन सा हो सकता है बढ़िया केले खाने को मिलेंगे वो कह रहा कि बढ़िया केले खाने को मिल ठीक है, उसकी सबजी बनाएंगे, ठीक है, वो कह रहा है कि केलों की सबजी भी बनाऊंगा, ठीक है, कुछ केले हम बेच देंगे, कह रहा है कि कुछ केले जो है वो मैं बेच दूँगा, उनके पैसे से हम चावल खरीद लेंगे, वो कह रहा है कि उन पैसों से मैं क्या थे बच्चों महाँ पर बहुत अच्छा लगा ठीक है तो उसने क्या कहा कि मैं यहीं पर घर बनाऊंगा ठीक है अब वो कह रहा है कि केले के पेड़ से अच्छा क्या होगा ठीक है कि मुझे केले भी खाने को मिलेंगे उसकी मैं सबजी भी बनाऊंगा और जो कुछ केले हैं म पर रहने का सोच लिया ठीक है इसलिए दूसरे भाई ने अपनी जोपड़ी बना ली इस परकार जो दूसरा भाई है उसने भी अपनी पर जोपड़ी बना ली ठीक है अब एक ने पहले भाई ने कहां पर बनाई आम के पेड़ के निचे और दूसरे ने केले के पेड़ के नि नारेल का ठीक है पेड बड़ा लंबा और पतला था जो पेड है वो बहुत लंबा और पतला था ऐसे होता है बच्चो नारेल का पेड ठीक है नीचे से ऐसे पतला सा लंबा सा होता है ठीक है और सबसे उपर उचाई पर उस पर फर लगते है ठीक है तीसरे भाई ने कहा कैसी प्यास लगी है, अब उसको चलते चलते क्या हो गया बच्चों, प्यास लगने लगी, ठीक है, टप, एक नारियल जमीन पर टपक पड़ा, टप मतलब जैसे गिरने के वाज आती है न, टप से, तो जो एक नारियल है वो जमीन पर गिर पड़ा, टपक पड़ा मतलब गिरना, ठीक है, एकदम से जब हमारे सामने आके कोई चीज गिर जाती है न, ठीक है, तीसरे भाई ने अपना चाकू निकाला, तो उसने तीसरे भाई ने चाकू निकाला, खर-खर, खर-खर क्या होता है बच्चों, जब वो नारेल साफ कर रहा था, नारेल की जटाएं साफ हो गई, जटाएं होती है, बच्चों जो उसके बाहर का वो होता है न, खाल, नारेल की, ब्राउन-ब्राउन से देखते हो, आप भुरा-बुरा, वो साफ हो गई, फिर उसने नारेल के छिलके में छोटा सा छेद किया, ठीक है, फिर उसने क्या किया, जो नारेल के उपर हिस्सा होता न, बच्चों, उसमें होता है न, वहाँ पर छेद किया, और ठंडा, पीठा, पानी पिया, और ठंडा, मीठा, पानी पिया, किसका नारेल का, ठीक है, और नारेल का ठंडा, ठंडा, मीठा, मीठा, पानी पिया, ठीक है, नारेल के पेड़ की छोटी सी छा, ठीक है, छा चाया तो उसके पेड़ की छोटी सी चाय थी क्योंकि नारल का पेड़ चोटा होता बच्चों जादा नहीं फैला होता ठीक है तीसरा भाई उसी चाओं में बैठ गया और सोचने लगा ठीक है अब वो महीं पर बैठ गया और सोचने लगा आम का पेड़ बहुत बढ़िया होत आम भी बहुत अच्छा अच्छा होता है तौह अच्छा काम का होता है तौह पीड झाला, जी तो झालाख भाई 56 जी तीसरा भाई है बच्छों उसने क्या करा नारेल का पेड़ देखा ठीक है तो एक दम से नारेल का पेड़ उसके आगे गिर पड़ा एक नारेल पेड़ से तूट कर ठीक है उसने चाकु निकाला और चाकु से उसको काटा ठीक है नारेल को साफ किया और उसका थंडा और मीठा पानी होता है नारेल का पा पेड़ के बारे में क्यों सोचा बच्छा क्योंकि उसका बड़ा भाई है वो आम के पेड़ के नीचे रहा गया था तो उसने कहा कि जो आम का पेड़ है वो बहुत बढ़िया अच्छा होता है ठीक है बढ़िया मतलब अच्छा और आम भी बहुत अच्छा फल है केले का हम अगली वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है, समझाया आपको, देखा बच्चो, कि कैसे कैसे वह पेड की, हमें यहांपर क्या बता रहे हैं, मैं तो बतारे हैं, कि हमें पेड कितना, हर पेड का कितना उपयोग होता है, ठीक है, बच्चो, यह आपके कारेपत्री का है, यह ज दूखे से होते हैं, दातुन, दान्च साफ करने का मंजन, कुटिया, घर, डोरिया, रस्सी, टहनिया, डाल, सडक, मार्क, ठीक है बच्चों, आगे देखें, तीनों भाई किस मोसम में घर की तलाश में निकले, तो कौन सा मोसम था बच्चों, गर्मी का मोसम, कैसे पता लगा आपको गर्मी का मोसम है, तो कि गरम गरम धूप थी, और आम पके वे थे न, तो आम किस मोसम में पकते हैं बच्चों, गर्मी के मोसम में पकते हैं न, ठीक है, घर की तलाश पर निकलने से पहले वे कहां रहते होंगे, तो कहां रहते थे, तो घर की तलाश में निकलने से प तो अपने पुराने मकान में रहते होंगे। आगे देखिए, कौन-कौन से फल हर मोसम में मिलते हैं। तो कौन-कौन से फल हमें बच्चों हर मोसम में मिल जाते हैं। सेव, अमरूत, केला, ठीक है, यह हमें mostly मोसम में मिल जाते हैं। बारिश से बचने के लिए तीनों भाईयों ने क्या किया बच्चों बारिश से बचने के लिए तीनों भाईयों ने केले के पत्ते को काट कर अपने सीर पर रख दिया ठीक है तो उन्होंने क्या करा सोरी बच्चों यहाँ पर दोनों भाही आएगा तो उनों ने क्या करा केले के पत्थे को काट कर अपने सीद पर रख दिया बारिस से और उससे उनकी बारिस रुख गए ठीक है, यह आपका अभ्यास कार है आपने वाक्य बनाव करने है पत्ता का वाक्य बनाना है आपने ठीक है जैसे कुछ भी लिख सकते हो कि केले के पत्ते पर खाना खाना बहुत अच्छा लगता है मुझे ठीक है ऐसे जोपड़ी मीठे मीठे ठीक है आम बहुत मुझे मीठे मीठे आम बहुत पसंद है ठीक है राम को मीठे मीठे आम बहुत चाकू मजबूत ठीक है बच्चों तो इनका आप वाक्य बनाएंगे अपने शब्दों में आगे देखे सोचे और लिखे या आपने खुद करना है अगर आपको अपने बगीचे में पेड लगाना हो तो तुम कौन सा पेड लगाओगे ठीक है चित्र सहित उस पेड का नाम उसके बारे में चार वाक्य लिखिए कि आपको वह पेड क्यों लगाना है ठीक है बच्चों आप जैसे देखिए मुझे आम का पेड बहुत पसंद है ठीक है तो इसलिए मैं क्या करूंगी यहाँ पे पहले बच्चों मैं आपको बता रही हूं चित्र बनाना है पेड का ठ मुझे आम का पेड आम बहुत पसंद है ठीक है बच्चों द्यान से सुनिए इसलिए मैं आम का पेड लगाऊंगी ठीक है तो यहाँ पे आप आम के पेड का चित्र बनाएंगे अब आप क्या लिखेंगे उसके बारे में आम के पेड के नीचे क्या होती है छाया अच्छी म आम में आती है, ठीक है? अजब को झाल